कोशिश करो। We are given several identical resistance. हम लोगों के पास दस दस के बहुत सारे रेजिस्टेंस अवेलेबल है, ठीक है, दस दस के बहुत सारे रेजिस्टेंस अवेलेबल है, but maximum current one ampere flow हो सकता है, एक एम्पियर करंट सभी ले सकते हैं। तो हमें एक ऐसा सुटेबल नेटवर्क बनाना है, सुटेबल कॉम्बिनेशन बनाना है, सुटेबल नेटवर्क बनाना है जो फाइव ओम रेजिस्टेंस हो, नेट रेजिस्टेंस कितना हो बोलो, नेट रेजिस्टेंस फाइव ओम हो, ठीक है, and carry current four ampere current carry करे, ठीक है, और minimum number of such type of R कितनी ज़रूरत होगी, मतलब हर एक की value टेन ओम है, ठीक है। आपके पास बहुत सारे रेजिस्टेंस है, हर एक की value टेन है और हर एक एक एम्पियर मैक्सिमम करंट ले सकता है, इससे ज़्यादा नहीं ले सकता। तो हमें एक ऐसा कॉम्बिनेशन बनाना है, एक ऐसा नेटवर्क बनाना है, उस नेटवर्क में कितने मिनिमम are की ज़रूरत है, ठीक है। आ गया क्वेश्चन समझ में। तो चलो एक नेटवर्क हाइपोथेटिकली कंसीडर करते हैं। मान लो मैंने बहुत सारे रेजिस्टेंस सीरीज में लगा दिया तो क्या होगा, क्या इससे बात बनेगी? क्या नहीं बात बनेगी यार, क्योंकि एक एम्पियर इसमें फ्लो हो रहा है, एक एम्पियर इसमें फ्लो हो रहा है, एक एम्पियर इसमें फ्लो हो रहा है, तो हमें तो चार एम्पियर चाहिए ना। तो इसका मतलब ये हुआ कि अगर मैं डॉट डॉट डॉट, हमको पता नहीं इधर कितने लगा दिए, इसी तरह से R R R dot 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 N हमने ऐसे लगा दिया। अब और यहाँ से वन एम्पियर वन एम्पियर, तो यहाँ से एक और नेटवर्क बनाया, डॉट डॉट डॉट, ये डॉट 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 एन हमने लगा दिया, एन आर वन वन, और ये वन और ये वन और ये वन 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 एम्पियर। तो कुल मिला के अगर मैं यहाँ से फोर एम्पियर दे दूँ, फोर एम्पियर दे दूँ डॉट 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 मान लो, तो हमारा रिक्वायरमेंट पूरा हो जाएगा। पहले तो करंट की रिक्वायरमेंट पूरी हो जाएगी, क्योंकि एक एम्पियर इधर गई, एक एम्पियर इधर गई, एक एम्पियर इधर गई, एक एम्पियर इधर गई, फोर एम्पियर चली गई, और हमको पता नहीं है कि इधर कितने रेजिस्टेंस लगे हुए हैं। तो फाइनली आ, कुछ लगे होंगे इस नेटवर्क में, वो हमें निकालना है। तो सबसे पहले मान लो ये आर आर एन टाइम्स लगा हुआ है, एन आर, ठीक है। तो अगर एन आर लगा हुआ है तो एक काम करते हैं कि ये सारे इक्वल हैं, तो इस पूरे सर्किट का रेजिस्टेंस कितना हो जाएगा, एन आर अपान, अगर ऐसे हमने चार बार डिवाइड किए, that is net resistance, that is the net resistance of this combinations.
Net resistance of this combination. भाई सीरीज में सीरीज में कितना होता है, सीरीज में इक्वल होते हैं तो एन आर हो गया, और ऐसे पैरेलल में चार है तो चार से डिवाइड कर दिए, तो this is the net resistance. अब ये जो नेट रेजिस्टेंस है, जो हमारी रिक्वायरमेंट है net resistance that is five ohm है, तो ये फाइव ओम आ जाएगा और ये आ जाएगा एन आर और डिवाइडेड बाई फोर। इसका मतलब ये हुआ इसका मतलब ये हुआ कि एन की जो value आ जाएगी वो फाइव मल्टीप्लाइड बाई फोर और डिवाइडेड बाई टेन are की value, तो ये आ जाएगा टू टू टू, मतलब जो यहाँ पे जो सीरीज में लगे होंगे वो टू लगे होंगे, ठीक है। तो यहाँ भी टू, यहाँ भी टू, यहाँ भी टू, मतलब फाइनल नेटवर्क कुछ ऐसा होगा, समझ में आ रहा है आपको। तो फाइनल नेटवर्क ये ये टू वाला और ये टू ऐसे, और ये टू और ये टू, ठीक है, और ये टू और ये टू, ठीक है, और ये टू और ये टू, ये नेटवर्क है फाइनली जो हमारे रिक्वायरमेंट्स को पूरा करता है। यहाँ से फोर एम्पियर जाएगी तो एक एम्पियर इधर जाएगी, एक एम्पियर इधर जाएगी, एक एम्पियर इधर, एक एम्पियर इधर, और ये आर की value टेन ओम है और ये भी टेन ओम है, टेन और टेन और टेन और टेन और ये टेन और ये टेन, ठीक है। तो ये तो यहाँ से देख रहे हो नेट रेजिस्टेंस इस पूरे का इस पूरे का नेट रेजिस्टेंस कितना है, फाइव है, तो दो दो चार दो छः दो आठ। तो नंबर ऑफ जो सेल्स है, number of resistance, number of resistance की जो ज़रूरत है, ठीक है, कितने रेजिस्टेंस मिल जाएंगे हमको, that is eight, ठीक है, दो ऊपर दो नीचे दो, that is आठ रेजिस्टेंस, ठीक है। तो कुल मिला के फाइनल solution ये है, that is eight ohm. तो I hope कि यह सबको क्लियर हो गया होगा। कोई भी डाउट है, कोई भी दिक्कत है तो कमेंट करो, I will reply. और <clears throat> motivated रहो, एनर्जेटिक रहो, अच्छे से पढ़ाई करो। Thank you.